वेल्कान टू सीजी रिक्षा मैं दिनिसा सर जैसे कि हम लोग देख रहे थे क्लास्टेंट का सेकेंड चेप्टर का ठीक है दो चरों का राखिक समिकरन के लिए तो समिकरन में हम लोग फर्स्ट एक्सरसाइज सेकेंड एक्सरसाइज के बहुत सारे कुछिशन को कवर कर चुक एकल के एक अदुतिय अहल मतनब किसी के समान नहीं होता है कि लेचा अदुतिय आदुतीय अदुतिय पूत्र बोलते हैं बोलता है उस्हीं तरिक अजो जमीन जैदाद जितना मिला है उसको बेज देता है ठीक है लागा मोडी कर लेता है उसको बोलते है कुपूत्रा किलियर तो चलिये देखते हैं हम लोग exercise आप मैस सबनाने में कोई दिक्कत ना हो जितना प्राक्टिस चरहे उतना ही exercise आपको अच्छा लगेगा और मजा आएगा यहीं से आपका दो नंबर का क्वेश्च चान आता है अपका कमान ज्यात कीजिए जब समिकरन निकाय का कोई भी हल ना हो के कमान ज्यात कीजिए जब समिक्रन निकाय का अनंता अनेक हल हो तो चलिए हमारे पास question ये दिया गया है कि दरसाई के निम लखित समिक्रन निकाय का एक अदूती अहल होता है तो अदूती अहल के लिए हमारे पास जो formula होता है A1 by A2 is not equal to B1 by B2 clear तो इसी formula में हम इसको swap करेंगे इसी formula में इसको put up करेंगे और यहां से हम लोग इसका value के का value find out करेंगे जब के वाला method use होगा तो clear तो यहां पर देखते हैं हमारे पास दिया गया है 3X plus 5Y equal to 12 now equation number first so यहां पर A1 का वल्ली हो जाएगा 3 now B1 का वल्ली हो जाएगा 5 now C1 का वल्ली हो जाएगा 12 now second equation is 5X plus 3Y equal to 4 now A2 equal to 5 now B2 equal to 3 now C2 equal to 4 so हमारा formula बोलता है A1 by A2 is not equal to B1 by B2 so A1 by A2 A1 का वल्ली है यहां पर आपका 3 now A2 का वल्ली हो है आपका 5 now B1 का वल्ली हो है आपका 5 now B2 का वल्ली हो है आपका 3 so A1 by A2 is not equal to B1 by B2 clear तो यही प्रूफ हो जा रहा है यहां पर 3 by 5 is not equal to 5 by 3 मतब यहां समिक्राण निकाय का अदूतिहार रखता है समिक्राण निकाय का अदूतिहार कब रखेगा जब A1 by A2 is not equal to B1 by B2 रहेगा clear तो इसी तरीके से हम लोग फर्स्ट कुश्यान को हम लोग स्वाल कर ली है जितना आप ज्यादा प्रेक्टिस करोगे कुश्यान उतना ही कम से कम मिनट में आपका स्वाल होगा clear practice के वर्ट प्रेक्टिस ही है माज साब का बस question क्या बहुर रहा है तब तक पढ़ते रहे है जब तक की question समझना जाए आप जितना बार question को पढ़को उतना ही आपको clue मिलते जाएगा clue मिलते जाएगा मतलब आपको A1 का value मिलेगा A1 का value मिलेगा मतलब A2 का value मिलेगा A2 का value मिलेगा B1 का value मिलेगा तो B2 का value मिल गए तो आपको फार्मुला को paste कर देना है यहीं पर A1 by A2 is not equal to B1 by B2 तो अदूतिय हल के लिए हम लोग यहाँ पर देख लिए तो यहाँ पर हमारे पास यह सिद्धा हो जाता है कि 3x plus 5y equal to 12 ना 5x plus 3y equal to 4 यह दोनों समिकरण निकाय का अदूतिय हल रखता है मतलब A1 by A2 is not equal to B1 by B2 चलिए इसी के बेस्में हम लोग देखते हैं हमारा next question next question हमारा question number 2 दरसा यह किने लोगे समिकरण निकाय के लिए अनंता अनेखल रखता है यहाँ पर समिकरण निकाय के लिए अनंता अनेखल रखता है के लिए मत यहाँ पर जो समिकरण का जो दो रेखाय प्रापता होगा वो समपाती रेखा होगा जब समपाती रेखाय प्रदर्सित होती है तो अनंता अनेखल होता है और जब दो समानतार रेखाएं होती है तो वहाँ पर आपका समीकरण कोई भी हल नहीं रहता लेकिन जब दोनों समीकरण रेखाएं एक दुसरे से प्रतिछेद करते हैं तब वहाँ पर अदूती हल कर आपता होता है अदूती हल कर पर आपता होगा जब समीकरण निकाएं कब प्रतिछेद बिंदू से ओकर के गुज्रेगा समानता रेखा दोनों रहेगा तब वहां पर आपका कोई भी हल नहीं रहेगा लेकिन अगर दोनों समिक्रान निकाह का आपका संपाती रहेगा तब वहां पर अनेका लोगा करते हैं आप लोग नोट कापी बनाए है उसमें कितना दिया है 2x-3y ङसीगवल्य बोल रहे थाँ आपका 15 शाथ एक्षामिय नौन व कुमस टाने सब्सेंगे उस इस जाही तो यह किनीम ना लिखिश समी कराना आपके लिए अनन्ता अनेखल रगता है तो अनन्ता अनेखल के लिए हमारे पस जो फार्मुला होता है A1 by A2 equal to B1 by B2 equal to C1 by C2 clear मतब आपका A1 by A2 आपका B1 by B2 के equal होगा इस सिस्थिती में हम लोग एक्वेसर नमबर फॉस्ट से यहां से देख लिए कि A1 का वल्य 2, B1 का वल्य मैनस 3, C1 का वल्य 5, A2 का वल्य 6, B2 का वल्य मैनस 9, C2 का वल्य 15, तो चलिए यहां पर हम लोग को हमारे पास जो भी फार्मुला है उस फार्मुला में, जो भी गिवन उसको हम लोग पूट कर देते हैं, तो A1 by A2 means 2 by 6, now B1 by B2 means minus 3 by minus 9, now C1 by C2 means 5 by 15, जो cut up होता है, cut up कर दीजिए, जो cut up नहीं होता है, उसको जैसा कब ऐसा ही जटीज रख दीजिए, so 211, 236, now minus minus कड़ गया, 313, 339, now 555, 5315, यहां पर आगए आपका 1 by 3, equal to 1 by 3, equal to 1 by 3, so यहां पर हम लोग यहां से देख रहे हैं भाई कि हमारे पास जो अनंता अनेखल होता है, A1 by A2, equal to B1 by B2, equal to C1 by C2, तो इस नियम को यह फालो कर रहे हैं, मनताब, यह समिकरण निकायका अनेखल रखता है, जब 2 समिकरण निकायक दूसरे के समपाती रहते हैं, जब समानतार रहते हैं, तो कोई भी हाल नहीं होता है, और जब प्रतिछेत बिंदू पर होते हैं, तो वहां पर अधूतियार होता था, यह था हमारा कुश्चन नमबर 2, इस ही के बेसे हम लोग ने सब्सक्राइब तो चार नमबर के लिए वीडियो के अंदर तक बने रही है तो आपको चार रंक अरजित करना है तो आप लोगों को बता रहा था ठीक है वो आ गया है चलिए तो के कमान घ्याद की जहीं आता है आपके बोड़ प्विष्टे साल के पांट दर साल कर लिए इसका कोई भी हल नहीं हो फुट्र को हल करेंगे कोई पूत्र को करेंगे लिए इसे के बैसे हम लोग ढम बढ़े करेंगे कि लिए नियुक्ता करेंगे इसके लिए कोई भी हाल नहीं है, clear, तो चलिए, यहां पर हम लोग इसको solo करते हैं, at first, equation number first के रूप में हमको दिया गया है, at x plus 5y equal to 9, now equation number first, now second है आपका k, x plus 10y equal to 15, now equation number 2, at first, equation number first में आपका a1 का value है, at now, b1 का value है, 5, now c1 का value है, 9, now equation number second में आपका a2 का value है, k, now b2 का value है, आपका 10, now c2 का value है, आपका 15, so हमारे पास जो given data है, उसके लिए हमारे पास जो formula क्या है, a1 by a2 is equal to b1 by b2, is not equal to c1 by c2, so यहां पर formula को हम लोग यहां पर mention करते हैं, यहां पर हो जाएगा, आपका a1 by a2 is equal to b1 by b2, is not equal to c1 by c2, चलिए इस formula में हम लोग जो भी हमारे पास data given है, उसको हम लोग यहां पर put करते है, a1 means 8, so 8 हो जाएगा, a2 means k, so k हो जाएगा, b1 means 5, so 5 हो जाएगा, b2 means 10, so 10 हो जाएगा, it's not equal to c1 by c2, 9 by 11, clear, तो यह तो not equal होगे, अब यहां से k का value निकालना है, हम पर ठीक है, जो equal है वहीं से k का value निकलेगा, जो not equal है वहां से k का value ने 10, यहां से cross multiply होगा, 8 का multiply 10 के साथ होगा, k का multiply 5 के साथ होगा, clear, तो यहां से cross multiply होगा, तो कितना हो जाएगा, k का multiply हो जाएगा, k का multiply हो जाएगा, आपका 5 के साथ, now 8 का multiply हो जाएगा, आपका 10 के साथ, k का multiply 5 के साथ होगा, first time तो कितना हो जाएगा, 5 k, equal to 10 का multiply 8 के साथ सफेक्विद्धी आपका कость में पके सब्सक्राइर यहां पर की क ब्लिव कि यह यह रहा आपका अनसर क्स चीक बनन घएकिरम ने धो ज्याद करने के लिए के कमान हम लोग ज्याद कर लिए आप क्या कंडिशन यह रखा था कि समिक्राइब कोई भी हल नहीं होगा तो समिक्राइब कोई भी हल नहीं होगा तब को फार्मूला होता है आपका A1 by A2 equal to B1 by B2 is not equal to C1 by C2 यह था हमारा question number 3 clear तो इसमें इसमें से आपका question number 3 होगा के वाला method से आपका जो भी एक्जाम में आता यह most important question के लिए इसी के बेस्पे देखते हैं हम लोग अपना next question now question number 4 तो आपका question number 3 का फार्षा को देख लिए second number question है यहाँ पर भी हमको cake value find out करना है AX plus 3Y equal to 3 now equation number first now second equation है आपका 12X plus KY equal to 6 यह हो गए आपका equation number second condition यह बोर रहा है कि यहाँ पर जो आपका समीकरान का निकाह है clear समीकरान का आपको जो निकाह है यहाँ पर बोल देखिए कि कोई भी हाल ना हो तो कोई भी हाल ना हो भाई के लिए आपका जो फार्मूला होता है now A2 का value आजाएगा 12 now K now B2 का value आजाएगा आपका यहाँ पर K now C2 का value आजाएगा आपका 6 clear तो इस बेस पर हम लोग हमारे जो फार्मूला है इस फार्मूला के यहाँ पर पेश्ट करते हैं भाई तो हमारा फार्मूला क्या है A1 by A2 equal to B1 by B2 is not equal to C1 by C2 जो भी आपको given data उसको यहाँ पर पूट कर दीजे भाई इस value को यहाँ पर पूट कर लीजे जो भी आपको find out करना रहेगा K का value यहाँ से आ जाएगा तो चलिए A1 means K तो K हो जाएगा, now A2 means 12 तो 12 हो जाएगा, equal to B1 means 3 तो 3 हो जाएगा, B2 means K, so 3 by K हो जाएगा, it's not equal to C1 by C2, C1 means 3, now C2 means हो जाएगा आपको 6, clear, चलिए जो cut up होता है कटा दीजे, जो cut up नहीं होता है रहने दीजिए, clear, चलिए तो यहाँ पर हो जाएगा, कुपूत्र को छोड़ दो, सुपूत्र और पूत्र के पास आजाओ, तो यहाँ पर K, K के साथ multiply होगा, तो यह K square हो जाएगा, 12 का multiply 3 के साथ होगा, 12, 3 जाओता है, आपको 36, और एक rule बताया हूँ मैं भाई, कि अगर square हटता है, तो square root लगता है, तो यहाँ से मैं square को हटा तो यहाँ से आपका square root रगेगा, 36, 36 सा कि square root होता है, आपको 6 सा, इसके लिए आपको factor आइस करना पड़ेगा, 36 सा के पास जाना पड़ेगा, 36 सा कि आपको last digit number को देखना है, अगर वो आपका even number है, तो even number से जाएगा, odd number है, तो odd number से जाएगा, फिलाल हमारे पास to even number है, त आपका 2 का pair बनता है, cube root में आपका 3 का pair बनता है, तो यहाँ पर इसका जोड़ा बन गया है, तो जो जिसका जोड़ा बनता है, वो बाहर आ जाता है square root से, तो यहाँ पर जोड़ा बन गया, 2 into 2 into 3 into 3, 2 how many times, 2 times, 3 how many times, 3 times, 2 times, तो यहाँ से 2 बाहर आ गया, यहाँ से आपका 3 बहार आगे 32 जाओ गया 6 136 सकाई स्क्वेर रूट होता है आपका 6 इसलिए यहां पर के कवल्यों आ जाएगा आपका 6 यह रहेगा आपका आंसर के कमान ग्यात के जिए जब समिक्रान निकाय का कोई भी हाल ना हो तो इसकी लेपफ फर्मूला इसकी बेस पर देखते हैं हमारा अपना नेश्ट कुस्चन कुस्चन नमर थाड ना कुस्चन नमर थाड के एक सब्सक्राइब करते हैं उसकी बेस आपको कहीं नहीं जाना है एक्वेशन है यहाँ पर इसकी मेंसन किजिए के एक्स माइनस 5Y एक्वल तो टू ना इक्वेशन नमर फास्ट नाव 6 अ एक्स प्लस 2Y एक्वल तो 7 नाव एक्वेशन नमर सेकेंड चलिए दोनों को हम लोग कंपेर करते हैं कंपेर करेंगे तो यहाँ से हमको value find out होगा तो इस तरीके से हमारे जो फार्मूला होता है फार्मूला क्या होता है तो यह तो अभी recorded वीडियो चरहे जब live class चलेगा तो आपको बहुत ही मज़ा हैगा और अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब ने किया तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करेंगर और अभी तक आप लोग वीडियो देख रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और ज्यादा ज्यादा से ज्यादा आपको जानना है तो आप हमारे कोर्स को परचेस कीजिए जा करके ठीक है तो चलिए हमारा जो कुश्यान है में कॉंसेप्ट है क्या आपफो रहे कि 1-5 पर इकल टू 6X-5 पर इकल टो 7 is not equal to c1 by c2 a1 means k b2 means 6 b1 means minus 5 b2 means 2 is not equal to c1 means 2 c2 means 7 is not equal to छोड़ दो भाई इस बंदे को छोड़ दो clear सभी चाहते हैं कि पूत्र और सुपूत्र हो clear तो चलिए k का multiply 2 के साथ होगा तो यह 2k हो जाएगा equal to 6 का multiply minus 5 के साथ होगा तो minus 30 हो जाएगा तो यहाँ से k value कितना हो जाएगा multiply आपका divide में जाता है तो यहाँ पर आजाएगा minus 15 तो यहाँ पर आगया k value minus 15 mention किजिए ans.answer तो यहाँ पर हमारे पास भी समिक्रण निकाएगा अदूतिया हल कब रखता है जब अतूतिया हल कब रखेगा a1 by a2 is equal to b1 by b2 is not equal to c1 by c2 यह आपका समिक्रण निकाएगा कोई भी हल नहीं रखता तब का formula है अदूतिया हल के लिए क्या formula होता है a1 by a2 is not equal to b1 by b2 समिक्रण निकाएगा अनंत अनेक हल के लिए सूत रहता है a1 by a2 equal to b1 by b2 equal to c1 by c2 now question number 3 को हम लोग clear कर चुके है इसी बेस पे हम लोग next question देखते है next question हमारा question number 4 clear यह आप एक बेस पे आपका question बनेगा निकाएगा निकाएगा एक अदूतिया हल के लिए के कमान ग्याद किजिए अदूतिया हल बोर रहा है भाई इसके समान कोई ना हो तो चलिए के कबलियों यहां से हम लोग find out करते हैं तो पहला दिया है आपका k x plus 2y equal to 5 now 3 x plus y equal to 1 तो अदूतिया हल के लिए यहां पर formula जो होता है इस अदूतिया हल के लिए formula को यहां पर मैं लिक देता हूँ भाई अदूतिया हल के लिए formula होता है भाई आपका a1 by a2 it's not equal to b1 by b2 इसको mind में state कर लिए जितना basic fundamental आपका clear होगा उतना ही आपका जो mind है जो mentality है आपका उतना ही अच्छे से solo करेगा clear अगर आपका base strong है तो आपका building भी power building जो आपका बनेगा वो बहुत ही strong बनेगा अगर base आपका strong नहीं है तो आपको question बनाओगे लेकिन beast में कहाँ पर रुकोगे कहाँ पर रटकोगे कहाँ पर फसोगे इसका कोई ठीक ठीकाना नहीं इसलिए base को clear किजिए normal way पर चार रहा है formula को ले करके चार रहा है basic से basic को ले करके चार रहा है clear तो यहाँ पर हमारे जो question नहीं कि समिक्राइब के एक अदूती हल के लिए के कमान ग्याद कीजिए तो question नहीं में आपके पास दे दिया गए यहाँ पर इसके लिए हम लोग solve नहीं करते है तो यहाँ पर हमारे पास जो भी डाटा गिवेन है के एक सब्सक्राइब को फाइब जो भी पहला पर एक्वेशन के रूप में आएगा उसको जो जाएगा 5, A1 जो जाएगा K, now B1 जो जाएगा 2, now C1 जो जाएगा 5, now equation number seconds के हम लोग देखेंगे तो A2 मीन सो जाएगा 3, now B2 मीन सो जाएगा आपका 1, now C2 मीन सो जाएगा आपका 1, यहाँ पर जो भी variable रहे का चर को आपको छोड़ना है भाई या चर को लिखना है जो जली इस फॉर्मुला में हम लोग यहाँ पर वजूटा जली इस फटैस विखने देखेंगे हमारा फार्मुला क्या बोलता है a1 by a2 is not equal to b1 by b2 चलिए इस formula में हम लोग यहाँ पर value को put करते हैं भाई तो a1 मीन सो जाएगा आपका k now a2 मीन सो जाएगा 3 is not equal to b1 मीन सो जाएगा 2 now b2 मीन सो जाएगा आपका 1 चलिए इसको हम लोग cross multiply करते हैं k का multiply first time 1 के साथ होगा यहाँ पर हो गए यह रहेगा आपका answer यह था आपका question number 4 का first number question number 4 आपका एक ही formula में बनेगा a1 by a2 is not equal to b1 by b2 clear तो इसे हम लोग first question को यहाँ पर solo कर चुके हैं clear अगर वीडियो के अंत तक बने रही तभी आपको समझ में आएगा अगर इस chapter को इस exercise को solo करने तो इसके पहले जो basic बताए हो उस वीडियो में जाकर क्या विजिट कीजिए वहां से आपको अदूती हल कप रापता होगा समिक्रान निकाय का नंता हने कप रापता होगा समिक्रान निकाय का कोई धी हल कप रापता नहीं होगा इसको fundamental knowledge में जाकर के देखिए अगर fundamental knowledge भी नहीं देखते हैं तो इसको इसको देखते जाए नोट डाउन करते जाए जितना आप नोट डाउन करते जाओगे आप कही बेनिफिट होगा इसलिए आप इमानदारी के साथ परचेस किया और अच्छे से आप इस मात्र सलाना सूल का 500 रुपे में इतना आप लोगों के देखने के लिए और आप लोगों के भलाई के लिए लाया गया ठीक है इस एक को लाउंच किया गया तो उसका ज़्यादा ज़्यादा लूत से जाठा कमा सकते हैं इसमें आप लोग पढ़ा सकते हैं जितना आप ज्यादा क्लास किंट ख обязें करोंगे अपको जब जमें result करेगा आपको फिक ऑ उस दिन आपको एहसास हो जाएगा कि इस पोर्स पर्टेस करके आप सही काम किये थे siis क्लिए उसले सब्सकर किbor son चलिए इसको हम लोग solo करते हैं तो यहां पर हमारे पास equation number first में जो दिया गया है इसको दिया है बोलकर लिखना है जो भी मैस समय आप लोग लिखोंगे आपका मैस का मार्किंग होता है भाई वो method wise होता है आप दिया है बोलकर लिखोंगे उसके बाद कुछ स्टेप solo करेगा तो उसमें आपको मार्क से मिलेगा अगर आप question को 18 ही नहीं करोगा तो वहां से आपको मार्क से नहीं मिलेगा तो इसी के base के हमारे पास दिया गया है x minus 2y equal to 3 now equation number first now second है आपका 3x plus ky equal to 1 यह हो जाएगा आपका equation number second इक्रेशा प्रस्थ से हम फट्रापता होगा भाई यह वनका यह था रएगा आपका is willy आपका यह कुल से नहीं है अब लुक्र लाइब को इसी पुल्स को प्रमॉली मेंigon कब किस Oklahoma राखते है अदूतियाल कब रखेगा जब प्रतिछेत बिंदू एक दूसरे से हो करके गुजरेंगे तब अदूतियाल रखेगा जब दोनों समानतार रहेंगे तब कोई भी हल नहीं होगा जब दोनों समपाती रहेंगे तो समिक्रा निकाय का अननता अनेकाल होगा अननता अनेक हल के ल इसलिए अब जितना बार बोलोगे, जितना बाल लिखोगे, आपको ये फार्मुला उतना है याद होता है, अगर याद करोगे, товते की जैसे तो भूल जाओगी, अथे प्रेक् kişi करोगे, उतना है फार्मुला आपको अच्छे से याद होगा, तो चलिए, फार्मुला भी है, पर हम लोग कूट करते हैं वल्यों को A1 by A2 तो A1 का वल्यों है 1, A2 का वल्यों है 3, तो 1 by 3 is not equal to हो जाएगा B1 by B2, B1 का वल्यों है minus 2, B2 का वल्यों है आपका K, यहां से cross multiply होगा, K का first time multiply 1 के साथ होगा, then K1 जाके is not equal to minus 2 का multiply 3 के साथ होगा, minus 2, 3 जा हो जाएगा 6, minus plus का multiply minus, तो यहां पर आगए के को वल्यों minus 6, यह रहेगा आपका answer, कब की सिती में, जब समिकरा निकाय का अदूती हाल होता है, A1 by A2 is not equal to B1 by B2, इसी के बेस्टे हम लोग कूश्चन और 4 का second number को देख लिए, अगला देखते हैं हम लोग third number question, तो चलिए, next question की तरब हम लोग आग question number 4 तका third number को asolbe.solve, it's given that, चलिए, solve करते हैं भाई, इसको हम लोग, हमारे पास जो भी data दिया गया है, kx plus 3y equal to k minus 3, equation number first, now 12x, 12x plus ky equal to the ik, now equation number 2, equation number first से हम लोग value find out करेंगे, a1, b1, c1, now equation number 2 से value find out करेंगे, a2, b2, c2, तो चलिए, value find out करते हैं भाई, a1 means हो जाएगा भाई, आपका k, b1 means हो जाएगा भाई, आपका 3, c1 means हो जाएगा भाई, आपका k minus 3, उची जगा पर उची चिन्धों का परियोग करते हैं आपको लिखना है, clear, कहां पर क्या लिखना है, उल c2 का बल्ली हो जाएगा k, चलिए, फार्मुला क्या बोलता है भाई हमारा, a1 by a2 is not equal to b1 by b2, clear, c1, c2 के पास आपको नहीं जाना है भाई, नहीं जाना है, इसका मतभिये नहीं है कि उसके गुणान को नहीं लिखना है, आपको लिखना पड़ेगा, clear, तो चलिए, a1 by a2 का कितना है भाई, 3 by k, चलिए, क्रास मल्डिप्लाइ करे, k का मल्डिप्लाइ k के साथ होगा, क्या हो जाएगा, k2 is not equal to, 12, 3, 36, k2 रटेगा, square root रखता है भाई, जी विलकुल रखता है, तो 36 तक square root कितना होगा, भाई, 6 हो जाएगा, तो आपका आंसार जाएगा, plus minus 6, clear, ये रहेगा आपका आंसर, question number 4 तका, third number का, बहुत ही interesting chapter है, बहुत ही interesting exercise है, बस तीन ही फार्मॉला में पूरा question आपका solve आए, तीन फार्मॉला आपके मायन में set कर लो भाई, clear, चलिए, इस इक बेस पे देखते हैं, हम लोग अपना next question, next question है, question number 4, 4x minus 5y equal to k, 2x minus 3y equal to 12, तो चलि now 2x minus 3y equal to 12, now equation number 2, equation number 1 से हम लोग value find out करेंगे a1, b1, c1, और equation number 2 से value find out करेंगे a2, b2, c2 का value find out करेंगे, so a1 means हो जाएगा आपका 4, now b1 means हो जाएगा आपका minus 5, now c1 means हो जाएगा आपका k, now a2 means हो जाएगा आपका 2, now b2 means हो जाएगा आपका minus 3, now c2 means हो जाएगा आपका 12, clear, केवाल आपको चर उसी को चोड़ना है गुडा को सब देखना है तो चलिए फार्मूला क्या बोलता है हमाए पास अदूती हल के लिए a1 by a2 is not equal to b1 by a2 यह है ना किलिर तो चलिए इसके बैस में हम लोग स्वार्लो करते हैं अब क्या बोलता है अदूती हल के लिए यही बोलता है अदूती हाल के लिए यही बोला है देखिए तो यहां पर 4 by 2 है भाई 4 by 2 है इस नाट इक्वल कितना है आपका B1 by B2 है मैं तब माइनस 5 by माइनस 3 है क्लियर कुश्चन में क्या बोर है देख लिए इस तरीके से पहला कुश्चन में इस तरीके से बोला है आपका सेकेंड हो गया यह अपका फाश के का मान गयाद की ज़र समय करने काई के लिए एक अदूती अहल होता है एक अदूती अहल आपका होता है तब किस्तितिम यहाँ पर के कवली हम लोग फाइंड आउट करेंगे यहाँ पर देखिए तो यहाँ से हम लोग यह देख सकते हैं कि C1 by C2 यहाँ पर हम लोग देखें कि चुकि इसमें तो आपका नहीं आ रहा है यहाँ पर आपको मेंशन करना है के बाय है आपका ट्वेज़ तो यहाँ पर कितना हो जाएगा अब यह आपका हो जाएगा 4 by 2 is not equal to minus 5 by minus 3 equal हो जाएगा 5 by 12 तो यहाँ से cross multiply होगा तो कितना हो जाएगा minus 3 k equal to minus 60 हो जाएगा 12,560 हो जाएगा minus minus कटेगा भाई तो कितना हो जाएगा 60 by 3 equal हो जाएगा आपका 20 यह रहेगा आपका के कबल्यू जब आपका A1 by A2 is not equal to B1 by B2 रहेगा तो आपकी इस्तिति में जो आपका C1 by C2 है वह B1 by B2 के बराबर होगा तब इसको लेकर के आपको solve करना है तो यह था हमारा question number 4 का हम लोग बहुत सारे question को solve कर लिए क्योंकि उसी बेश से बन रहा है उसी formula का हम लोगों के यूज करना है clear तो चलिए next question देखते हैं भाई हमारा next question है question number 5 अब यह अलग बेश से बनेगा भाई यह जो आपका question यह अलग बेश से बनेगा नेम लग इस समीकरन निकाल को लेकिए कमान क्यात कि जब इस समीकरन निकाल के अनंता अनेकल हो अनंता अनेकल को क्या सूतर होता है a1 by a2 equal to b1 by b2 equal to c1 by c2 a1 by a2 equal to b1 by b2 equal to c1 by c2 तो चली इस question को हम लोग solve करते हैं तो चली at first पहला question हमारे पास दी दिया गया है भाई इसको solve करते हैं पहला question क्या दिया गया है 2x plus 3y equal to 7 now k minus 1x plus k plus 2y equal to 3k चली तो solve करते हैं at first हमारे पास जो भी दिया गया है क्या दिया गया है भाई यहाँ पर हमारे पास दिया गया है 2x plus 3y equal to 7 now equation number first now k minus 1x plus k plus 2 y equal to 3k now equation number 2 formula क्या होता है भाई हम लोग equation number first and second से प्राप्त करेंगे तो a1, a1 का वल्य हो जाएगा 2 now b1 का वल्य हो जाएगा 3 now c1 का वल्य हो जाएगा 7 now equation number 2 से इसका compare करेंगे तो a2 का वल्य हो जाएगा k minus 1 now b2 का वल्य हो जाएगा k plus 2 now c2 का वल्य हो जाएगा 3k formula क्या बोलता है भाई formula बोलता है भाई a1 by a2 equal to b1 by b2 equal to c1 by c2 चलिए formula को यहाँ पर हम लोग put करते हैं a1 means 2 a2 means k minus 1 b1 means 3 b2 means k plus 2 c1 means 7 c2 means 3k चलिए अब 2 के ले करके बनाते हैं भाई हम इन दोनों के ले करके बना लेते हैं क्या दिक्कत है भाई 2 by k minus 1 equal to 7 by 3k 3k का multiply आपका 2 के साथ होगा 3 to 6k equal to 7 का multiply first time k के साथ होगा then 7k minus 7 का multiply second time 1 के साथ होगा 7 1 जब 7 हो जाएगा 6k यह आपका 7 कि धर आजाएगा भाई तो minus 7 के हो जाएगा 6k minus 7 के बड़ी संख में आपका negative mark है तो आपका answer आएगा minus minus k equal to minus 7 minus minus से cut up हो जाएगा के कबली आजाएगा भाई 7 यह राएगा आपका answer के खमान जाद कईजिए जब समीकर निकाय का अनंता अनेखाल हो यह फिप्ता नंबर का हमारा first question के लिए है तो इस question को हम लोग देख लिए इसे की बेस पे देखते हैं हम लोग अगला question हमारा next question है अगला question है के एक साप्रस 2 by minus 4 equal to 0 तो चलिए यहाँ पर a1, b1, c1 का value find out करते हैं तो a, so, l, b, e dot solo mention कीजिए यहाँ पर हमारे पास जो भी दिया गया है data given है उसको लिखी है भाई तो यहाँ पर first हम दिया गया kx plus 2y minus 4 equal to 0 now equation number first clear now 5x minus 3y plus 6 equal to 0 now equation number second equation number first हम लोग value प्राफ्टा करेंगे a1, b1, c1 now equation number second से प्राफ्टा करेंगे a2, b2, c2 का value प्राफ्टा करेंगे तो a1 means हो जाएगा आपका k now b1 means हो जाएगा आपका 2 now c1 means हो जाएगा minus 4 और यहाँ पर हो जाएगा आप इसको पक्षांतर भी करोगा तो फिर भी चलेगा कोई दिक्कत नहीं है ठीक है जैसे उसको पक्षांतर कर दोगे तो फिर भी चलेगा यह आपका minus 4 इधर आ करके क्या हो जाएगा आपका plus 4 जैसे कि यहाँ पर है यहाँ पर इस question की बात करो देखो यहाँ पर 7 था आपका c2 का value हो जाएगा आपका plus 6 जारा करके minus 6 हो जाएगा तो चलेए शालो करते है अनंता अनेखाल के लिए अनंता अनेखाल के लिए सूतर होता है a1 by a2 equal to b1 by b2 equal to c1 by c2 एक ही फार्मुला है तीन फार्मुला याद मतलब पूरा एक सासाइ चार नममर मिल जाएगा आपको तो a1 हो जाएगा k a2 हो जाएगा 5 नाव b1 हो जाएगा 2 b2 हो जाएगा minus 3 नाव c1 हो जाएगा 4 और c2 हो जाएगा minus 6 चलिए, 2 के base piece को solo करते हैं भाई 2 के base piece को solo करेंगे तो कितना हो जाएगा इन दोनों को ले करके सौलो करते हैं क्या दिक्कत है K by 5 equal to हो जाएगा 4 by minus 6 कितना हो जाएगा minus 6 सके equal to हो जाएगा 5, 4, 20 तो यहाँ पर K कवल्यू कितना हो जाएगा K कवल्यू हो जाएगा minus 20 by 6 कितना हो जाएगा 2, 3, 2, 1, 2, 0, minus 10 by 3 यह रहेगा आपका answer C2, यह था हमारा question नवर फिर्टर का second number इसी के base पर देखते हैं हम लोग third question को देखते हैं, 2 question और बचा फिर exercise खाता हम है भाई, 2 question को solo करते हैं, पूरा exercise खाता हम है और exercise खाता हम जाएगा और chapter भी finish है फिर next video lecture हम लोग third chapter chapter भी start करेंगे, चलिए question number third है हमारा, question number third है 3x plus ky equal to 7, now 2x minus 5y equal to 1 चलिए यहाँ पर solo करते हैं भाई, a, so, l, b, e dot solo, mention किज़े सभी 3x plus ky equal to 7 now equation number first, now 2x minus 5y equal to 1 now equation number second, equation number 1 से हम लोग find out करेंगे भाई, a1 का वल्य, a1 का वल्य, 3, now b1 का वल्य, k, now c1 का वल्य, आपका हो जाएगा 7, now a2 का वल्य हो जाएगा 2, now b2 का वल्य हो जाएगा minus 5, now c2 का वल्य हो जाएगा 1, चलिए formula हमारे पास क्या बोलता है, formula बोलता है भाई, a1 by a2 equal to b1 by b2 equal to c1 by c2, a1 means 2, a2 means 2, a1 means 3 by 2 equal to b1 means k, k by minus 5, equal to c1 means 7, c2 means 1, चलिए में k वाला भाई है, k वाले भाई का तुन्हा किजिए भाई, 3 का मन्टी वाई 5 के साथ, 3, 5 जब, minus 15, 2 k हो जाएगा, तो यहाँ से k का वल्य कितना हो जाएगा, minus 15 by 2 हो जाएगा, यह रहेगा आपका answer, कि लिए इसी के बेस्ट के आपको फटाफार करके लिखते हैं, यहाँ पर हमारे पास दिया गया है, इस दिया गया है, जो भी data given है, इसको तो पहला लिखना पड़ेगा यार, 4x minus 6y equal to 2 है, आपका के, now equation number first, now 2x minus 3y equal to 12, equation number 2, clear, equation number first हो से a1, b1, c1, equation number second से a2, b2, c2, चलिए, क्या दिक्कात है, a1 equal to 4, b1 equal to minus 6, c1 equal to k, a2 equal to 2, b2 equal to minus 3, और c2 equal to 12, अन्य ताहने काल के लिए हमारे पास फार्बूला क्या होता है, फार्बूला होता है भाई, a1 by a2 equal to b1 by b2, equal to 2 होता है c1 by c2, चलिए, फार्बूला में रख देते हैं, इस का वल्यू को क्या दिक्कत है, a1 का वल्यू है 4, a2 का वल्यू है 2, b1 का वल्यू है minus 6, b2 का वल्यू है minus 3, और c1 का वल्यू है k, c2 का वल्यू है 12, इन दो रोक लेकर के बनाते हैं भाई, इन इसलिए x, sorry cake value कितना हो जाएगा, 48 by हो जाएगा 2, 21, 22, 24, यहाँ पर आपका cake value कितना आगया, 24, यह रहेगा आपका answer, चलिए, तो यह था हमारा question और फिप तका 4th number question, चलिए, इसके बाद हम लोग देखते हैं, next question, question number 6